नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे Compressor क्या होता है और Compressor कितने टाइप का होता है, classification of compressor के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं, Compressor एक मैकेनिकल डिवाइस होता है जिसका प्रयोग एयर गैस के प्रेशर को इंक्रीज करने के लिए किया जाता है और साथ में ही इस प्रोसेस के दौरान ही एयर या गैस को एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन तक भी मूव किया जाता है। अब बात करते हैं कि Compressor और हाइड्रोलिक पंप कैसे एक दूसरे से रिलेटेड हैं। Compressor की जो वर्किंग होती है वो हाइड्रोलिक पंप की तरह ही होती है। फ़र्क सिर्फ इतना होता है कि हाइड्रोलिक पंप में इनलेट पोर्ट से आउटलेट पोर्ट तक ऑयल या वाटर को ट्रांसफ़र करते हैं, जबकि Compressor के केस में एयर या गैस को ट्रांसफ़र किया जाता है। अब बात करते हैं कि जो Compressor है इसे हम अलग-अलग टाइप और अलग-अलग पर्पज़ के लिए मैन्युफैक्चर करते हैं, क्योंकि जो Compressor है इसे एयर या गैस को कंप्रेस करने के लिए भी यूज किया जा सकता है। ये एज ए ब्लोअर भी इसको यूज़ करते हैं, वैक्यूम पंप की तरह भी यह कार्य करता है। और जो Compressor है इसका प्रयोग कुछ इंडस्ट्री तक ही सीमित नहीं है, बल्कि इसका प्रयोग manufacturing, welding, construction, power plant, ships, automobile plants, painting shops और ब्रीथिंग एपरेटस को फिल करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। और इन सभी पर्पज़ को पूरा करने के लिए आवश्यकता अनुसार बहुत से प्रकार के Compressor का इस्तेमाल किया जाता है। और Compressor के वर्गीकरण को देखते हैं कि किस प्रकार से हम इसका वर्गीकरण करते हैं। नॉर्मली अगर देखें नंबर ऑफ स्टेजेस के आधार पर Compressor single acting भी हो सकता है, टू स्टेज एक्टिंग भी हो सकता है और मल्टी स्टेज एक्टिंग भी हो सकता है। कूलिंग मेथड के आधार पर देखते हैं तो एयर कूल्ड भी हो सकता है, वाटर कूल्ड भी हो सकता है और ऑयल कूल्ड भी हो सकता है। अगर हम ड्राइव टाइप की बात करते हैं तो इंजन ड्रीवन भी हो सकता है, मोटर ड्रीवन भी हो सकता है, टरबाइन ड्रीवन भी हो सकता है, बेलेट, चेन, गियर और डायरेक्ट कपलिंग ड्राइव भी हो सकती है। अगर लुब्रिकेशन मेथड के आधार पर देखते हैं तो Compressor splash lubricating, forced lubrication या फिर ऑयल फ्री Compressor हो सकता है। सर्विस प्रेशर के आधार पर देखते हैं तो low pressure compressor, medium pressure compressor और हाई प्रेशर Compressor. लेकिन जो मेन क्लासिफिकेशन होती है कंप्रेशन की, Compressor की, वो प्रिंसिपल ऑफ ऑपरेशन के आधार पर होती है। और प्रिंसिपल ऑपरेशन के आधार पर जो Compressor हैं वो मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट Compressor और dynamic compressor. उसके बाद फर्दर जो पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट Compressor होता है यह दो टाइप का होता है, रेसिप्रोकेटिंग जो पिस्टन टाइप होते हैं और rotary compressor. और reciprocationg compressor फर्दर उसकी कैटेगराइजेशन होती है जिसमें single acting, double acting diaphragm और इसके अतिरिक्त ये इनलाइन Compressor भी होते हैं, वी शेप्ड Compressor भी होते हैं, टेंडम पिस्टन Compressor भी ये होते हैं। अगर हम rotary compressor की बात करते हैं तो rotary compressor को जो फर्दर कैटेगराइजेशन है वो इस प्रकार से है: lobe compressor, screw compressor, vane compressor, scroll compressor और liquid ring compressor. तो ये सभी पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट के अंतर्गत आते हैं। अगर हम dynamic compressor के वर्गीकरण की बात करें तो ये मुख्यतः तीन टाइप का होता है: centrifugal compressor, axial flow compressor और mixed flow compressor. तो दोस्तों, ये जो Compressor हमने आपके साथ डिस्कस किए हैं, इन्हें हम हमारी नेक्स्ट वीडियो में वन बाय वन विस्तृत रूप से डिटेल में डिस्कस करेंगे। अगर आज आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया कि Compressor क्या होता है, इसका कार्य क्या होता है और इसे किस तरह से क्लासीफाई किया जाता है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें और जल्द ही हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।